नमस्कार, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज हम गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित जिस पुस्तिका के बारे में चर्चा कर रहे हैं वह है नवग्रह। पुस्तिका Code 1018 है, 1018। मेरे पास जो प्रति है उसका मूल्य 15 रुपये है और कुल पृष्ठ इसमें 20 है, कवर पेजेस को मिला के, यानी कि फ्रंट कवर और बैक कवर को मिला के। बैक कवर पे इस पु-, इस पुस्तिका में नवग्रह का ध्यान दिया गया है, जो कि मत्स्य पुराण से लिया गया है। तो नौ ग्रहों को, अ, सूचीबद्ध रूप में प्रेजेंट किया गया है और उनके ध्यान के जो मंत्र हैं वह यहाँ दिए गए हैं मत्स्य पुराण से लेकर। उसके नीचे एक नवग्रह कवच दिया गया है, जो कि उसके बारे में लिखा है। नीचे यामल तंत्र का एक नवग्रह कवच दिया जा रहा है। इसका श्रद्धापूर्वक पाठ करने तथा ताबीज में रखकर भुजा में धारण करने से बहुत लाभ होता है। तो यह नवग्रह कवच दिया गया है। उसके बाद अंदर अगर देखें तो जैसे पुस्तक के नाम से विदित है, नौ ग्रहों पर चर्चा है। दाहिने पृष्ठ पे कलर्ड पॉलिश्ड जो है वो चित्र दिया गया है। बाएं पृष्ठ पे ग्रहों का परिचय दिया गया है। आमतौर पे जो शैली, अ, इसमें है उसमें पहले तो, उम, जो ग्रह देवता हैं उनके स्वरूप का वर्णन किया गया है। उसके बाद उनके जन्म से संबंधित जो भी कथा आती है विभिन्न ग्रंथों में वह दिया गया है। फिर नीचे आमतौर पे उनके रथ का वर्णन एक दिया गया है। उसके बाद, अ, जानकारी दी गई है को कि वह किस राशि के स्वामी हैं, अ, उनकी महादशा कितने वर्षों की होती है, उनकी प्रसन्नता और शांति के लिए क्या करना चाहिए, उससे क्या लाभ होता है, अ, किस प्रकार के पत्थर इत्यादि आप धारण कर सकते हैं, रत्न इत्यादि आप धारण कर सकते हैं, अ, किस प्रकार का दान करना चाहिए, हर ग्रह का वैदिक मंत्र, पौराणिक मंत्र, बीज मंत्र और सामान्य मंत्र कितना उसका जाप करना चाहिए, और क्या-क्या उससे लाभ होता है। तो आमतौर पे यही शैली फॉलो की गई है। प्रथम, अ, सूर्य है, उसके बाद चंद्रमा है। इस बारे में ये ध्यान रखें, हर जगह हर नहीं लिखा गया है, लेकिन तीन चार जगहों पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है। मंगल ग्रह है, विशेष परिस्थिति में विद्वान ब्राह्मण का सहयोग लेना चाहिए। तो अगर ऐसी कोई विशेष परिस्थिति है तो ऐसा नहीं कि केवल यह, अ, पुस्तिका लेके और इसमें जो बताया गया है आप स्वयं से उसका ही अनुष्ठान कर लें। अगर कोई विरे-, विशेष परिस्थिति है तो अवश्य ही किसी विद्वान ब्राह्मण का सहयोग लें। अम, तो इसी प्रकार से, अ, नौ ग्रहों का यहाँ विवरण दिया गया है, जो मैंने आपको, अ, प्रथम ही बता दिया। उनके स्वरूप, उनके रथ, उनके जन्म से संबंधित जो कथा आती है, उसके बाद कब उनका व्रत करना चाहिए, महादशा कितने वर्ष की होती है, ग्रह के अधिदेवता और प्रत्यधिदेवता कौन हैं, अम, अ, क्या दान करना चाहिए, उनके वैदिक मंत्र, पौराणिक मंत्र, बीज मंत्र, सामान्य मंत्र, कितने संख्या में जाप करना चाहिए, इत्यादि। तो फिर बृहस्पति आते हैं, उसके बाद शुक्र, फिर शनि, फिर राहु और उसके पश्चात केतु। तो इस प्रकार से नौ ग्रहों का बहुत ही संक्षेप में और बहुत ही अच्छा और उपयोगी जो है यह विवरण इस छोटी सी पुस्तिका में आ जाता है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।